बत्मन जो परिस्थितियां उनको देखते हुए एक तो हम आज कल से ये तै कर रहे हैं कि कख्षा एक से लेके कख्षा बारह तक के सवी स्कूल प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो 31 जनवरी तक अभी बंद रहेंगे इन परिस्थितियों में 50 परसंट छपता पर हम स्कूल चला रहे थे लेकिन इस समय जो सुझाओ आए हैं और लगता है कि यह उपयोग दोगा कि अभी हम फिलाल 31 जनवरी तक बंद करें फिर परिस्थितियां हम देखेंगे उन परिस्थितियों के हिसाब से फिर आगे हम फैसला करेंगे तो कल 15 जनवरी से 31 जनवरी तक हमारे स्कूल बंद रहेंगे और इसी प्रिकार सभी प्रिकार के मेले चाहे वो बानिक जीक मेले हो या धार्मिक मेले हो मैं इस्नान बंद करने की बात नहीं कर रहा है मकर सक्रांती का पर्वे इस्नान करने जा रहें धार्मिक इस तलमी खोले रहेंगे लेकिन मेले नहीं लगेंगे चाहे बानिक जीक हो चाहे धार्मिक हो इसका पालन कल से सुनिश्चित हो जाए कोई भी जुरूस और रैली राजनेति क्या सामाजिक सभाब वो भी पृतिवंधित रहेगी हाल के अंदर कारिक्रम किये जा सकते हैं लेकिन जो हाल की छंका है उसका पचास परसेंटी उपस्थिती रहे समस्त राजनेतिक सांस्कृतिक धार्विक सेक्षिक मनोरंजन यद्दा जी कारिक्रम अगर खुले में होते हैं तो ढाई सो अजिक्तम संख्या रहेगी इस से ज़्यादा की संख्याकें नहीं होंगे जो बिबाव में हमने संख्या रखी है भई लेकिन बड़ी रैली बड़ी सभाव बड़े आयोजन वो अभी प्रितिवंधित किये जाते हैं सभी प्रिकार की खेल गत्विधियां स्टेडियम की 50% छमता के हिसाब से बिना दर्सकों के दर्सकों की दीड़नी चाहिए लेकिन स्टेडियम की छमता की 50% के बड़ खिलानी रहें वो की जा सकेंगी प्रिए बोट की परिक्षाएं 20 जनवरी से लिया जाना निश्चित किया गया था तो इन परिक्षाओं को भी टेक होम एक्जाम के रुप में किया जाएगा और उस हिसाब से स्कूलों में विवस्था मना ली जाएगा